नमस्कार, आप bole bharat देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। दिल्ली में बेघर हुए राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष chirag paswan अब पटना पहुंच चले हैं और पटना पहुंचने के साथ ही उन्होंने बताया कि कैसे उनके साथ धोखा हो गया, कैसे bjp के मंत्री और सांसद ने उनसे वादा किया और अगले ही दिन पलट गए। दरअसल बात वो जिस धोखे की कर रहे थे वो भले ही बात में उनका बंगला का जिक्र हो, लेकिन असलियत बोचहां विधानसभा की सीट ही दिखाई देती है। ऐसा क्यों, वो हम इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं। सबसे पहले आपको बता दें कि 24 मार्च तक बोचहां विधानसभा उपचुनाव में कैंडिडेट्स को नामांकन करने की आखिरी तारीख दी गई थी, लेकिन उससे ठीक दो दिन पहले 22 मार्च को मुजफ्फरपुर से bjp सांसद Ajay Nishad chirag paswan के आवास पहुंचे 12 जनपथ, और वहां पर उन्होंने पहुंचकर कई राजनीतिक चर्चाएं की जो खुद chirag paswan और Ajay Nishad ने अपने ट्विटर हैंडल पर डाला हुआ है। वह तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं जिसमें आप देखेंगे कि chirag paswan लिखते हैं, बा-, दिल्ली 12 जनपथ स्थित आवास पर बिहार मुजफ्फरपुर लोकसभा सांसद श्री Ajay Nishad जी से मुलाकात हुई। उसी दिन Ajay Nishad भी अपने फेसबुक पर एक पोस्ट करते हैं और उसमें वो लिखते हैं कि आज दिल्ली में 12 जनपथ गया, प्रिय अनुज chirag paswan जी, माननीय सांसद जमुई सह राष्ट्रीय अध्यक्ष लोक जनशक्ति पार्टी के अध्यक्ष से आत्मीय मुलाकात हुई। हम दोनों के आदरणीय पिता अब इस दुनिया में नहीं रहे, परंतु अपने जीवन काल में ही हमें उंगली पकड़कर संसद तक पहुंचा दिए। यह भावुक पल था, पर अब आगे चलना है। इस दौरान पारिवारिक और राजनीतिक बातें हुई हैं। इन पोस्ट के आधार पर आप इतना तो मान सकते हैं या समझ सकते हैं कि दोनों के बीच में जब राजनीतिक बातें हुई होंगी तो बोचहां सीट को लेकर बात जरूर हुई होगी, क्योंकि जब से लोजपा बनी है, अगर 2010 के विधानसभा चुनाव को छोड़ दे जब वो आरजेडी के साथ थी, उसके अलावा हर समय वो चुनाव इस सीट पर लड़ी है। शायद chirag paswan भी उतारने के मूड में थे यहां प्रत्याशी, लेकिन उससे पहले bjp के सांसद मुजफ्फरपुर के Ajay Nishad उनसे मुलाकात करने गए, क्योंकि कहा यह जा रहा है कि बोचहां का जिम्मा उनके ही सर पर है। उनके ही कहने पर पार्टी ने वीआईपी से बगावत करके अपनी उम्मीदवार बेबी कुमारी को बनाया, वीआईपी को पूरी तरह से नेस्तानाबूद कर दिया। वो अलग लड़ाई लड़ रही है और वो एक अलग कहानी है जिस पर अलग किसी दिन बातचीत होती रहेगी। लेकिन अगर chirag paswan भी उम्मीदवार उतारते तो किसका नुकसान करते, ये अंदाजा लगाया जा रहा था। और कहा यह जा रहा था कि अगर chirag paswan उम्मीदवार उतारते हैं तो वो bjp का वोट काटेंगे, इसीलिए उनसे Ajay Nishad ने दिल्ली में जाकर मुलाकात की और यही बातें हुई होंगी कि आप बोचहा में अपना उम्मीदवार ना उतारे। जैसा कि chirag paswan ने खुद आज एयरपोर्ट पे कहा कि उनसे दो मंत्रियों की बातचीत हुई, वो भी टॉप लेवल के मंत्री। उस दौरान Ajay Nishad, नाम तो उन्होंने नहीं लिया, लेकिन क्योंकि यही इकलौते सांसद हैं जो हाल के दिनों में उनसे मिले हैं, तो ये कहने में कोई गुरेज नहीं कि वो Ajay Nishad ही होंगे जिनके सामने ये बातचीत हुई, ये डील हुई होगी कि बोचहा में आप चुनाव मत लड़िए, आपका घर खाली नहीं करवाया जाएगा। लेकिन हुआ क्या, जैसे ही नामांकन की तिथि खत्म हुई और अब chirag paswan से उनका घर छीन लिया गया है। शायद इसी धोखे की ओर इशारा कर रहे थे chirag paswan और ये कह रहे थे कि आगे की लड़ाई वो लड़ेंगे। bjp ने बिहार में बोचहा विधानसभा उपचुनाव के जरिए पहले वीआईपी को निपटा दिया, मुकेश सहनी की पार्टी को, और अब लगता है कि chirag paswan की बारी है। भले ही इल्जाम नीतीश कुमार पर लगाया जा रहा हो, पर खुद को मोदी का हनुमान बताने वाले chirag paswan आज कहने से पीछे नहीं हटे कि आज उनके साथ धोखा हो गया। और पहली बार खुलकर केंद्र सरकार के खिलाफ, केंद्र की मंत्री जो मंत्री हैं उनके खिलाफ बोलते नजर आए। और अब तेजस्वी यादव का भी एक ट्वीट सामने आया है। ये ट्वीट ये बता रहा है कि अब तेजस्वी चिराग के बीच में गठबंधन ज्यादा दूर नहीं है। तेजस्वी ने ट्वीट किया है, भले ही ये वीडियो एक दिन पहले का हो, लेकिन उन्होंने आज ट्वीट किया है और वो लिखते हैं कि ताउम्र वंचितों के हितैषी और पैरोकार रहे स्वर्गीय श्री ramvilas paswan जी का दिल्ली आवास खाली कराने गई केंद्र सरकार की टीम ने भारत रत्न बाबा साहेब अंबेडकर की मूर्ति वो पद्म भूषण पासवान जी की तस्वीर को अपमानजनक तरीके से सड़क पर फेंक संविधान व दलित वर्ग का अपमान करने का कुकृत्य किया है। तेजस्वी यादव आज सुबह इस मुद्दे पर बोले और उन्होंने chirag paswan का ही पक्ष लिया। कई दफा chirag paswan से गठबंधन को लेकर वो खुलकर बोल चुके हैं कि वो तो चाहते हैं कि चिराग उनके साथ आ जाए। लालू प्रसाद यादव ने भी कई दफा कहा है, लेकिन chirag paswan अब तक चुप्पी साधे हुए थे। लेकिन शायद वो बंगला का मोह था जो उन्हें bjp से अलग नहीं कर रहा था, लेकिन अब तो वो भी छूट गया। तो उम्मीद ये जताई जा रही है कि बहुत जल्द तेजस्वी और चिराग का गठबंधन आपको बिहार में देखने को मिल सकता है। दो युवा जब एक साथ सड़कों पर उतरेंगे तो BJP और नीतीश के सामने एक बड़ी चुनौती तो जरूर बनकर उभरेंगे। चिराग का अंदाज अब पहले से बदल गया है। अब उनके जुबान पर नीतीश के अलावा केंद्र की मोदी सरकार भी साफ तौर पर सुनाई देती है और उन पर हमले करने से ये बचते नजर नहीं आ रहे। और साफ कहा है कि आगे कई और बातें हैं जो वो खुलकर बोलेंगे और जनता को बताएंगे। तो तैयार रहिए बिहार में एक नए राजनीतिक युग की शुरुआत को देखने के लिए। आप बने रहिए bole bharat के साथ। तमाम अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।